दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जो इस रेल अपडेट में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं वो है दौसा से गंगापुर सिटी तक की जो रेल लाइन है, जो कि लगभग लगभग 90 परसेंट कंप्लीट हो चुकी है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये है दौसा रेलवे स्टेशन और यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा कि यहाँ पे है गंगापुर सिटी रेलवे स्टेशन आपको देखने को मिल रहा है। जो भी ट्रेनें बांदीकुई या फिर आप ये कहें अलवर की तरफ से दौसा की ओर आती है या फिर दौसा को आती है, ये डायरेक्ट ही डिडवाना होते हुए गंगापुर सिटी को आ सकती है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पिपलई से, ये आपको पिपलई दिख रहा होगा, पिपलई से गंगापुर सिटी का जो रेलवे ट्रैक है इसका ऑलरेडी निरीक्षण हो चुका है। और डिडवाना से लेकर के लाल सोट का जो ट्रैक है ये अभी तक नहीं बना है, ये बनना बाकी है। तो हम लोग पहले तो सारा जो नवनिर्मित रेलवे स्टेशन है उसको देख लेते हैं गंगापुर सिटी की ओर से। तो गंगापुर सिटी की ओर से अगर हम आगे बढ़ें तो पहला है उदई कलां, फिर है खूटला, फिर है बमनवास, फिर है पिपलई। और उसके बाद आगे बढ़ने पे हम देखते हैं कि यहाँ पे है आपका मंडावारी, फिर बिनौरी, लालसोट और फिर हम देखें तो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है डिडवाना, अरनिया कलां, सलेमपुरा। और फिर आगे बढ़ने पे हम यहाँ देखते हैं कि नंगल, राजवटा, फिर यहाँ पे आप देखते हैं बनियाना और फिर दौसा। और दौसा जो है यही ये जयपुर का ही एक एक्सटेंशन माना जाता है। तो दौसा से गंगापुर सिटी का जो रेलवे लाइन है ये अगर बन जाता है तो आप ये देख पा रहे होंगे कि ये जो दो बड़े रूट हैं, एक तो नई दिल्ली रेवाड़ी होकर के जो अलवर बांदीकुई जयपुर होते हुए, फिर फुलेरा से एक मकराना होते हुए जोधपुर और दूसरी अजमेर होते हुए मारवाड़ होते हुए आगे गुजरात की ओर चली जाती है। एक तो ये रूट हो गया। दूसरा जो ये रूट है जो काफ़ी प्रचलित रूट है, नई दिल्ली हज़रत निज़ामुद्दीन मथुरा और फिर ये इधर होते हुए बयाना होते हुए सवाई माधोपुर होते हुए जाती है। तो ये दोनों रूट की एक कनेक्टिविटी मिल जाएगी। इससे क्या होगा कि अलवर जो है गंगापुर सिटी से भी डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। तो बहुत सारे सिटीज़ जो हैं वो आपस में कनेक्ट हो जाएंगे ये रेल रूट के बनने से। ये तो था इसका इम्पोर्टेंस। अब दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि इस पर जो लेटेस्ट अपडेट है वो क्या है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस पर जो लेटेस्ट अपडेट है मैं आपको दैनिक भास्कर न्यूज़ आर्टिकल से दे दे रहा हूं और ये सात घंटे पहले आ, का ही ये अपडेट है। तो हमारे चैनल पे आपको सबसे पहले और सबसे ऑथेंटिक अपडेट दिया जाता है। बाकी चैनल जो रेलवे चैनल है उन पे फेक खबर चलाया जाता है, उस उनसे आप लोग सावधान रहे दोस्तों। वो लोग फेक खबर चलाया करते हैं, अपने मन से ट्रेनों को चला देते हैं या फिर जहाँ पर से ज़्यादा रीच मिलता है वो अपने मन से वहाँ की खबर को चला देते हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ उन रेलवे चैनल्स का, लेकिन बहुत से ऐसे रेलवे चैनल हैं, आप लोग समझदार हैं तो आप लोग सॉर्ट आउट कर लीजिए, फ़िल्टर करिए कि कौन सा चैनल आपको सही खबर दे रहा है, कौन सा चैनल आपको झूठी खबर दे रहा है। हमारे चैनल पे आपको बाकायदा न्यूज़ आर्टिकल को दिखा करके जो है अपडेट को दिया जाता है, टाइम भी दिखाया जाता है और रेलवे मैप की मदद से आपको समझाया भी जाता है। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। Bhartiya Rail Yatri चैनल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि आपको रेलवे रूट को बताता ही नहीं कि उसके ऊपर क्या लेटेस्ट अपडेट है, बल्कि एकदम कंठस्थ करा देता है कि कौन से रूट कहाँ से आ रही है और उसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट क्या है। ये दैनिक भास्कर की रिपोर्ट है दोस्तों, सात घंटे पहले की आज की ही रिपोर्ट है। यहाँ पे एक वीडियो भी है दोस्तों, हम इस वीडियो को चलाएंगे और देखते हैं कि इस वीडियो में क्या अपडेट जो है दिया गया है।
से गंगापुर सिटी तक जल्द शुरू होगी रेल सेवाएं। ऐसे में आज रेलवे के सुरक्षा अधिकारियों ने निरीक्षण यान से दौसा से डीडवाना तक पटरियों का बारीकी से निरीक्षण किया। इस दौरान डीडवाना टनल टनल तक रेलवे सुरक्षा अधिकारियों ने प्रत्येक स्टेशन व पटरियों का बारीकी से निरीक्षण किया।
ये अभी कमिश्नर और रेलवे सेफ्टी जो बॉम्बे में बैठते हैं वो इस लाइन को चालू करने के लिए कुछ दिनों बाद आएंगे। इसमें कुछ पोर्शन ये डिडवाना तक तो ऑलरेडी वो कमीशन कर चुके हैं, क्योंकि इसमें पहले से गाड़ी नहीं चली है तो हम इसको दोबारा देखने आए कि इसमें सब ठीक ठाक तो है। और बीच का आगे का जो पोर्शन है डिडवाना से लाल चौक, वो वाला एरिया का वो इंस्पेक्शन करके उसको फाइनल करेंगे। आगे वाला पोर्शन पहले पिपलाई से लेकर के गंगापुर सिटी तक वो कर चुके हैं। तो जैसे थ्रू होता है तो उसमें ट्रेन चलने चलेगी जल्दी। ये लोगों के लिए बड़ी खुशी की बात है। मेरे ख्याल से अगले महीने के फर्स्ट वीक के मैक्सिमम वो आएंगे, उसके बाद ऑथराइजेशन देंगे, जैसे वो ओके करते हैं उसके बाद ट्रेन चालू।
महेश बोरा, दैनिक भास्कर, लालसोट।
दोस्तों ये जो अपडेट थी ये मैंने आपको दिया इस वीडियो को चलाकर। अब हम पढ़ते हैं कि इस पर क्या अपडेट दिया गया है। गंगापुर सिटी रेल परियोजना की आज दौसा से लेकर डीडवाना तक रेलवे अधिकारियों ने रेलवे के विशेष निरीक्षण यान से पटरी का बारीकी से निरीक्षण किया। इस दौरान दौसा से डीडवाना रेलवे सुरंग तक प्रत्येक स्टेशन व ब्रिज और पटरियों का रेलवे सेफ्टी ऑफिसर के द्वारा बारीकी से निरीक्षण किया गया। इस दौरान इस दौरान रालावास गांव के ग्रामीणों ने रेलवे लाइन से होने वाले रास्ते अवरुद्ध की शिकायत रेलवे सेफ्टी ऑफिसर से की तो उन्होंने तुरंत अधिशासी अभियंता को निर्देश देते हुए कहा कि इस प्रकरण को देखते देखकर उचित समाधान करें।
दोस्तों ये देख सकते हैं किस तरीके से अपडेट दिया जा रहा है। आगे का अपडेट मैं आपको दोस्तों आगे बताता हूँ। दोस्तों आगे के अपडेट में यहाँ पे आप देख सकते हैं रेलवे सुरक्षा अधिकारी आर एस रनोट ने बताया कि मुख्य सुरक्षा आयुक्त के द्वारा जल्द ही दौसा से डीडवाना तक रेलवे लाइन का स्पीड ट्रायल किया जाएगा। ऐसे में दौसा से डीडवाना तक रेलवे लाइन का निरीक्षण किया जा रहा है। हालांकि दौसा से डीडवाना तक रेलवे लाइन का पूर्व में भी स्पीड ट्रायल हो चुका है, लेकिन इस रेल नहीं चल रही थी। ऐसे में काफ़ी समस्या होने के बाद वापस इसका स्पीड ट्रायल किया जाएगा। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं किस तरीके से ग्रामीण जो है बात कर रहे हैं सेफ्टी ऑफिसर से। बारीकी से हर बिंदु का निरीक्षण किया गया है। उन्होंने बताया कि लालसोट से गंगापुर सिटी तक रेलवे लाइन का स्पीड ट्रायल हो चुका है और उसकी अप्रूवल भी मिल चुकी है। जैसे ही दौसा से डीडवाना तक स्पीड ट्रायल होगा और इसकी अप्रूवल मिलेगी तो जल्द ही दौसा से गंगापुर सिटी रेलवे तक रेल सेवाएं शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा कि यह लोगों के लिए बहुत खुशी की बात होगी। लगभग फरवरी में दौसा से गंगापुर सिटी तक रेल सेवाएं शुरू हो जाएगी। वहीं रेलवे टनल का काम भी तेज़ी से चल रहा है, जिसे भी जल्द पूरा कर लिया जाएगा। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो गंगापुर सिटी या फिर दौसा या फिर जयपुर या फिर राजस्थानियों के साथ इस वीडियो को साझा करें। वैसे राजस्थान का कोई हिस्ट्री कोई कल्चर है नहीं, फिर भी ये मैंने इस अपडेट को बता दिया। बाकी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए आपका हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।